गर्मी का मौसम बाहर काम करने वाले लोगों के लिए बहुत कठिन समय होता है। इस मौसम में देश में कई हिस्सों में भीषण गर्मी अपना रिकॉर्ड तोड़ रही है। गर्मी का पारा बहुत हाई हो गया है। चिलचिलाती धूप और गर्म हवाओं में लोगों का घर से निकलना मुश्किल हो जाता है। ऐसे में घर से बाहर निकलकर काम करने वाले लोगों के लिए Heat stroke यानी कि लू लगने जैसी समस्याओं का खतरा बना रहता है। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि लू से बचने के लिए आप अपनी सेहत का ख़ास ख्याल रखें। आइए जानते हैं आज के वीडियो में कि Heat stroke क्या है, Heat stroke यानी कि लू के लक्षण क्या हैं और इसका उपचार क्या है, लू लगने के घरेलू इलाज क्या हैं, साथ ही लू लगने के कुछ घरेलू इलाज की भी बात करेंगे। लू लगने पर क्या खाना चाहिए, इन सब बातों पर हम चर्चा करने वाले हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि आखिर Heat stroke है क्या। Heat stroke या सन स्ट्रोक को सामान्य भाषा में लू लगना कहते हैं। गर्मियों के मौसम में लू लगना कोई बड़ी बात नहीं। Heat stroke तब होता है जब आप लंबे समय तक धूप में अधिक टेम्परेचर में रहते हैं या काम करते हैं और आपका शरीर अपने तापमान को नियंत्रित नहीं कर पाता। लू लगने पर आपके शरीर का तापमान बहुत तेज़ी से बढ़ता है और पसीना आना बंद हो जाता है, जिससे शरीर की गर्मी निकल नहीं पाती। ऐसे में आपके शरीर में खनिज, खासकर नमक और पानी की कमी हो जाती है। आपकी बॉडी डिहाइड्रेट हो जाती है और बेहोशी जैसी समस्याएं देखने को मिल सकती हैं। Heat stroke में शरीर का तापमान 105 डिग्री फ़ारेनहाइट से अधिक हो जाता है और शरीर के सेंट्रल नर्व सिस्टम में कुछ जटिलताएं उत्पन्न हो जाती हैं। समय रहते अगर इसका इलाज नहीं किया गया तो ये जानलेवा भी हो सकता है। बात करते हैं लू के लक्षणों की। अगर किसी को लू लग गई है तो उसमें कुछ इस तरह के सामान्य लक्षण देखने को मिलते हैं, जैसे उल्टी और मितली, जी मिचलाना, तेज बुखार, लूज मोशन, त्वचा का सूखना या गर्म होना, त्वचा का लाल होना, डिमेंशिया, सिरदर्द या चक्कर आना, मांसपेशियों में ऐंठन, बेहोशी, धड़कन तेज हो जाना। लू लगने के कारणों की बात करें तो अधिक गर्म जगह पर लंबे समय तक रहना या काम करना लू लगने या Heat stroke का सबसे बड़ा कारण बन सकता है। धूप के साथ गर्म हवाओं में ज़्यादा शारीरिक गतिविधियां करना, डिहाइड्रेट रहना, कैफीन और अल्कोहल का अत्यधिक सेवन करना Heat stroke के प्रमुख कारण हैं। इनसे बचने के उपाय की बात करें तो Heat stroke से बचाव के लिए जितना संभव हो सके धूप से बचने का प्रयास करें। यदि ज़रूरी हो तो धूप में छाता लेकर निकलें। ज़्यादा से ज़्यादा तरल पदार्थों का सेवन करें, जैसे पानी, जूस आदि। ढीले व हल्के रंग के कपड़े पहनें। शरीर को हाइड्रेट रखें। शराब और कैफीन से बचने की कोशिश करें। धूप में निकलने से पहले सनस्क्रीन, धूप के चश्मे, चौड़ी वाली टोपी, छाता आदि चीज़ों का उपयोग करना ना भूलें।
एक नज़र डालते हैं लू लगने के घरेलू उपचारों पर। आपको शायद नहीं पता कि लू लगने पर आपको क्या खाना चाहिए, तो लू से बचने के लिए आप आम का पन्ना, नींबू पानी, टमाटर, तरबूज, खीरा, ककड़ी आदि का सेवन कर सकते हैं। इसमें पानी की मात्रा ज़्यादा होती है। लू से बचने के लिए और सेहतमंद रहने के लिए आप छाछ, लस्सी का सेवन भी कर सकते हैं। इससे Heat stroke से खुद को सुरक्षित रखा जा सकता है। अचानक गर्मी से ठंडी जगह या ठंड से गर्म जगह पर जाने से बचें। इससे शरीर का टेम्परेचर अचानक से घट बढ़ सकता है और आपकी सेहत को नुकसान पहुंच सकता है। जैसे अगर आप एसी में बैठे हैं या कूलर में बैठे हैं तो उससे उठकर तुरंत बाहर तो उससे उठकर तुरंत बाहर गर्म हवा में या गर्म धूप में न जाएं। लू से बचने के लिए प्याज को काफ़ी कारगर उपाय माना जाता है। आप प्याज को आप लू से बचने के लिए प्याज को काफ़ी कारगर उपाय माना जाता है। आप प्याज को कच्चा या भून कर भी खा सकते हैं। इसके अलावा आप प्याज के रस के साथ नींबू का सेवन भी कर सकते हैं। बहुत से पुराने लोग बताते हैं कि अगर आप कहीं धूप में बाहर जा रहे हैं तो एक छोटा सा प्याज अपनी जेब में रख लें, वो भी आपको लू से बचाने का काम करेगा। नारियल पानी आपके शरीर के लिए बहुत हेल्दी होता है। यह आपके शरीर में प्राकृतिक रूप से इलेक्ट्रोलाइट को संतुलित करके शरीर को स्वस्थ रखता है। बच्चों को थोड़ी-थोड़ी देर में पानी पिलाते रहें। अगर किसी को लू लग गई है या Heat stroke हो गया है तो उसका प्राथमिक उपचार कैसे करें? Heat stroke होने पर आप पीड़ित को तुरंत ठंडी या छायादार जगह पर ले जाएं। तत्काल चिकित्सा यानी कि प्राथमिक चिकित्सा सहायता के लिए संपर्क करें। यदि पीड़ित व्यक्ति ने भारी भरकम ड्रेस पहनी हुई है तो उसे बदलने के लिए बोलें। पंखे से पीड़िता को हवा देने की कोशिश करें। ठंडे पानी से उसके शरीर को पोंछें। मरीज होश में हो तो उसे तरल पदार्थ सेवन के लिए दें, जैसे नींबू पानी, जूस, लस्सी, दही आदि। तत्काल चिकित्सा ना मिलने तक पेशेंट के हार्ट बीट और सांस लेने की प्रक्रिया पर निगरानी ज़रूर रखें। बात कर लेते हैं लू लगने के आयुर्वेदिक उपचार के बारे में। आयुर्वेद का मानना है कि गर्मी के दिनों में ठंडी तासीर वाली चीज़ों का सेवन करना चाहिए। इससे शरीर में ठंडक बनी रहती है और लू लगने का चांस कम हो जाता है। कुछ उपचारों की बात करें तो इसमें बेल का शरबत बहुत ख़ास है। गर्मियों में बेल का शरबत बहुत फ़ायदेमंद होता है। यह आपके पाचन तंत्र को ठीक रखता है। इसमें फाइबर और विटामिन सी भरपूर मात्रा में पाया जाता है। ये आपके शरीर को ठंडक पहुंचाने के साथ साथ लू से भी बचाता है। आप इसके जूस का दिन में दो से तीन बार सेवन कर सकते हैं। इसी तरह से आम का पन्ना है। आम का पन्ना भी आपको लू से बचाने का काम करता है। कच्चे आम को बाज़ार से लाइए, उसको आग में भून लें या फिर आप उनको उबाल लें। उबालने के बाद आम के पन्ने को मसल कर उसका पल्प निकाल लें और उसको पानी के साथ मिक्स करें, जिसमें आप जीरा, काला नमक, सेंधा नमक, काली मिर्च, पुदीना, इन सब चीज़ों को मिलाकर एक अच्छा सा पेय तैयार कर सकते हैं।
ये आम का पन्ना भी आपको लू से बचाने का काम कर सकता है। अगर किसी को लू लग गई है तो उसको ठीक करने के लिए भी पन्ने का प्रयोग किया जा सकता है। जैसा अभी हमने चर्चा की कि बहुत अधिक तापमान लंबे समय तक रहने पर Heat stroke जैसी समस्या हो सकती है। इसमें बॉडी का टेम्परेचर 104-105 डिग्री फ़ारेनहाइट से अधिक हो जाता है और शरीर डिहाइड्रेट हो जाता है। लू लगने के लक्षण और उपाय में उल्टी, तेज़ बुखार, लूज मोशन आदि शामिल हैं। Heat stroke से बचने में आप पूरी बाजू के कपड़े पहने, धूप में छाता लेकर निकलें, भरपूर मात्रा में तरल पदार्थों का सेवन करें। फिर भी Heat stroke की समस्या गंभीर होते ही, मतलब आपको Heat stroke की समस्या है, आपको मालूम है कि आपको लू लग गई है और आपने कुछ प्राथमिक उपचार दिया है, लेकिन उससे अगर पेशेंट को या उस व्यक्ति को राहत नहीं मिल रही है तो आप तुरंत ही अपने नज़दीकी चिकित्सक, आयुर्वेदिक चिकित्सक, होम्योपैथी चिकित्सक या किसी भी तरह की जो चिकित्सकीय सहायता है उसको तत्काल प्रभाव से आप ले सकते हैं या लेना चाहिए, क्योंकि आपकी लापरवाही जान जाने का मुख्य कारण बन सकती है। इसलिए लापरवाही बिल्कुल ना करें, अपने चिकित्सक से तुरंत संपर्क करें। आशा करता हूँ आज की जानकारी आपके काफ़ी काम की रही होगी। वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक करके दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर दें। मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसी ही किसी नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।